Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस, deworming करने का सही तरीका क्या है? हमने कमेंट सेक्शन में बहुत सारे कमेंट्स पढ़े, बहुत सारे लोगों के कॉमन एक डाउट थे कि सर मैंने अपने पपी की, मैंने अपने डॉग की deworming की, बट गाइस उसके बाद भी आपके जो पपी की, आपके जो डॉग की जो पुप होती है यानी जो पोटी होती है उसके अंदर आपको वॉर्म्स नज़र आ रहे हैं। तो गाइस इसके पीछे हमारी ही गलती होती है, हमने अपने पपी की जो deworming है सही तरीके से नहीं की है, ऐसी कोई टैबलेट यूज़ कर ली है जिसका कोई इफेक्ट ही नहीं हुआ है वॉर्म्स के ऊपर। तो गाइस आज की वीडियो में हम कंप्लीटली बात करेंगे। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं पपी की एज की, यानी मान लो कि आपके पपी का जो वीक की अगर हम एज की बात करें या बेसिकली डेज में अगर मैं आपको बताऊं, अगर मान लो आपका पपी 35 डेज का है तो अप्रोक्स मान के चलो 1 से 2 केजी बॉडी वेट तो होगा आपके पपी का। तो गाइस आपको क्या करना है, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा, एक bandystar pup suspension नाम से एक मेडिसिन आती है जिसमें पेरेंटल पेमोएट नाम का एक साल्ट होता है, उससे आपको अपने पपी की deworming करनी है। तो गाइस इसकी जो डोज रेट की अगर मैं आपको बताऊं, बहुत सारे जो ओनर्स हैं ये गलती कर देते हैं, डोज रेट अच्छे से नहीं देते। मान लो कि आपके पपी का जो बॉडी वेट है वो है 1 केजी, देन गाइस आपको अपने पपी को 10 ड्रॉप्स पिला देनी है। जो ये bandystar pup suspension आता है, साथ में आपको एक ड्रॉपर मिलेगा जो हम छोटे बच्चों में यानी ह्यूमन बींग्स के बच्चों में भी यूज़ करते हैं मेडिसिन पिलाने के लिए। वैसे ही आपको 10 ड्रॉप्स अपने पपीज़ के माउथ के अंदर डाल देनी है अगर उसका बॉडी वेट 1 केजी है। अगर उसका बॉडी वेट 2 केजी है तो आप 20 ड्रॉप्स कर दो, अगर 3 केजी है देन आप अपने पपी का जो ड्रॉप्स की जो कंटेंट होता है या बेसिकली जो डोजेज होती है 30 ड्रॉप्स आप इंक्रीज कर दो। तो गाइस ये है एक डोजेज की बात। अब मैं बताता हूं आपको कैसे प्रोसेस करनी है। सबसे पहले गाइस जिस दिन आपको deworming करनी है तो उसके एक दिन पहले या बेसिकली नाइट के टाइम को आपको क्या करना है, अपने पपी को लाइट फूड देना है। आपको जो डॉग फूड अगर आप अपने पपी को दे रहे हो या कोई हैवी फूड लाइक अगर आप रोटी वगैरह देना स्टार्ट कर दिया है, मिल्क वगैरह देना स्टार्ट कर दिया है, तो गाइस आपको वो नहीं देना है, आपको लाइट फूड ही अपने पपी को देना है। लाइट फूड के अंदर जो पपी जो सेरेलैक आता है आप वो दे सकते हो। फिर गाइस क्या करना है, नेक्स्ट मॉर्निंग यानी अर्ली मॉर्निंग आपको खाली पेट अपने पपी की deworming करनी है। आपको क्या करना है, माउथ जैसे उसकी जो ओपन करोगे, ध्यान रखना है आपके पपी की टंग पे ना लगे, यानी जो ड्रॉप्स वगैरह जो जा रही हैं बिल्कुल अंदर ही चली जाए, यानी उसकी बॉडी के अंदर जानी चाहिए, स्टमक के अंदर जानी चाहिए। अगर मान लो क्या होता है कि कई बार हमारे पपी की जो टंग होती है उसके ऊपर ही मेडिसिन रह जाती है और वो थोड़ा सा लिप लिप करके वो सारी उस मेडिसिन को बाहर निकाल देता है या वो वॉमिटिंग वगैरह भी कर देता है। तो गाइस इस बात को आपको ध्यान रखना है। और जैसे आपने deworming की उसके ढाई से तीन घंटे बाद पपी की एज में आपको उसको खाने पीने को देना है। तो गाइज ये रहता है एक पपीज़ की एज में प्रॉपर तरीका deworming करने का। नेक्स्ट गाइज एक पॉइंट और मैं आपको पपीज़ के अंदर बताऊं, आपको फिर ये रिपीट कब करनी है, बहुत से लोगों के डाउट्स थे। देखिए गाइज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार पॉइंट ही मान के चलो आप इसको। आपको गाइज अपने पपी की deworming रिपीट करनी है अगले पंद्रह दिन बाद। पपीज़ की एज की बात बता रहा हूँ। अब हम बात करते हैं एक अडल्ट डॉग की, यानी मान लो कि आपके जो डॉग है वो वन ईयर का है, मान के चल लो, ठीक है, मानने में क्या जाता है, ठीक है। अगर मान लो आपके डॉग का बॉडी वेट टेन के जी है और वो वन ईयर का है, तो गाइज कुछ टैबलेट्स आती हैं लाइक eazypet Tablet है, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। एक है गाइज drontal plus tablet आती है, जो सस्पेंशन भी आता है, जो टैबलेट्स की फॉर्म में भी आता है। सस्पेंशन आप पपीज़ को दे सकते हो और जो टैबलेट्स हैं आप जो अडल्ट डॉग है, जो हमारे यंग डॉग्स होते हैं, उनको दे सकते हो। तो गाइज अब मैं बात करता हूं इसकी डोज रेट की, यानी हमें जो eazypet Tablet देनी है वन टैबलेट पर टेन के जी बॉडी वेट के हिसाब से देनी है। अगर आपके डॉग का बॉडी वेट ट्वेंटी के जी है तो आप दो टैबलेट दीजिए। इसमें भी गाइज इसका एक तरीका प्रॉपर यही रहता है, आपको लाइट फूड देना है रात के टाइम, फिर गाइज आपको मॉर्निंग के टाइम यानी नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग में आपको गाइज ये टैबलेट अपने पपी को, सॉरी अपने डॉग को देनी है। तो गाइस अब इसके देने का क्या तरीका है, मेन इंपॉर्टेंट बात है ये। कई लोगों के डाउट्स थे कि सर हमने हमारे डॉग को deworming टैबलेट दी लेकिन उसने वॉमिट कर दी, सारी मेडिसिन उसने बाहर निकाल दी, कोई उसका इफेक्ट नहीं है, तो अब हम क्या करें। देखिए गाइस डॉग्स की हैबिट होती है कि वो खाने की जो चीज़ होती है वो तो खा लेते हैं, लेकिन अगर उसके अंदर आपने टैबलेट मिक्स करके दे दी तो उसको बाहर निकाल देते हैं, बिकॉज उसका टेस्ट ही अलग हो जाता है। तो गाइस इसका सोल्यूशन क्या है, आपको क्या करना है गाइस, मान लिया कि आपके डॉग का बॉडी वेट टेन के जी है, तो यानी आपको वन टैबलेट लेनी है। आपको कोई आपके घर में कटोरी हो छोटी या आपके पास एक बाउल ही क्यों ना हो, उसके अंदर उसको आप पीस लो अच्छे से, यानी उसको एक पाउडर फॉर्म में आप कन्वर्ट कर लो। फिर गाइस आपको क्या करनी है, कोई भी मीठी चीज़ जिसमें हम बेसिकली कोई भी रसगुल्ला वगैरह ले सकते हैं या आप गुलाब जामुन भी ले सकते हो। आपको क्या करना है, जो गुलाब जामुन, एक ही गुलाब जामुन लेना है, ठीक है। फिर गाइस आपने जो पाउडर जो बनाया है ना, थोड़ा सा गुलाब जामुन लेके उस पाउडर को उसके ऊपर चिपका दो और अपने डॉग के माउथ के अंदर डाल दो। वो टेस्ट समझ के उसको मीठा समझ के खा लेगा। अब गाइस माइंड में डाउट आ रहे होंगे आपके कि यार मीठा तो हमें अपने डॉग को देना ही नहीं चाहिए, हमारे डॉग को स्किन एलर्जी हो सकती है और भी स्किन इश्यूज हो सकते हैं। हाँ गाइस आप ठीक हो, सोच सकते हो कि हाँ मीठा देने से स्किन एलर्जी हो सकती है, लेकिन गाइज ये एकमात्र ऐसा सॉल्यूशन है जिसकी हेल्प से आप एक अडल्ट डॉग की deworming सक्सेसफुल तरीके से कर सकते हो। इसका एक साइंटिफिक लॉजिक भी है। कैसा गाइज, जैसे कि आप अगर अपने पपी को मीठी चीज़ खिलाते हो तो गाइज जो आपके डॉग के बॉडी वेट, बॉडी के अंदर जो भी वॉर्म्स है वो डायरेक्ट मीठे की तरफ अट्रैक्ट होंगे।
जैसे ही वो अट्रैक्ट होंगे, साथ में मेडिसिन होगी, दोनों के अंदर कोलैप्स होगा, जिसकी वजह से आपके डॉग के अंदर जितने भी वॉर्म्स है वो सारे के सारे मर जाएंगे और वो बाहर भी निकल जाते हैं पोटी के अंदर। तो गाइस ये एक बहुत ही एक अच्छा एक सोल्यूशन है। अब मैं बात करता हूँ इसकी रिपीटिशन की, यानी नेक्स्ट deworming आपको कब करनी है। देखिए गाइस, अडल्ट डॉग है, मान लिया वन ईयर है या वन ईयर से ज़्यादा ही क्यों ना हो, आपको ढाई से तीन महीने बाद deworming की प्रोसेस उसको रिपीट करनी है। देखिए गाइस, एक बात और मैं आपको बता दूं, deworming ही एकमात्र ऐसा सॉल्यूशन है जिसकी हेल्प से आपके पपी को इंटरनल सिस्टम से रिलेटेड कोई भी डिजीज़ नहीं हो सकती। अगर गाइज आपके डॉग की बॉडी के अंदर वॉर्म्स हैं, तब गाइज आपका डॉग बहुत सारी बीमारियों से सफ़र ग्रस्त कर सकता है, बेसिकली सफ़र कर सकता है, सॉरी थोड़ा सा गलती होगी। तो guys gastro intestinal related problem भी हो सकती है, जिससे जिसकी वजह से आपका डॉग लूज स्टूल कर सकता है, साथ में उसके आप, अंदर आपको ब्लड भी देखने को मिल सकता है। तो गाइज ऐसी सिचुएशन है तो इमीडिएटली आप नियर बाय वेट के पास चले जाओ, अपने डॉग को प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद एक प्रॉपर एक treatment दिलवाओ। तो गाइज मैं आशा करता हूँ आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए यूजफुल रही होगी। और गाइज हमारे चैनल को आप इसी तरह प्यार देते रहिए। और गाइज एक रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ हमारे चैनल को आप शेयर जरूर करें। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.